इंफलेशन के साथ साथ सिर्व रहने और खाने के खर्चे ही नहीं बलकि पढ़ाई लिखाई के खर्चे भी आसमान छोरें एक जिम्यदार माता पिता कि सिर्फ एक ही इच्छा होती है कि कम से कम उनके बच्चे अच्छे से पढ़ लिख ले और अपने पैरों पे खड़े हो जाए ताकि उनका भविश्व उज्वल हो तो इसलिए हमें बच्चों के लिए आज से ही प्लाइनिंग करके अच्छा सेविंग्स करना चाहिए क्योंकि आपकी आज की सेविंग्स ही कल आपके बच्चों के काम आएगी आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शियर करने वाला हूँ एक ऐसा प्लाइन जिसे आप अपने बच्चों के हाईर स्टेडी के लिए या उनके शादी के लिए आज से ही निवेश कर सकते हैं सबसे पहले ही जानते हैं कि हमें निवेश की शुरुआत करने चीए आईडिली जब आपका बच्चा 2-3 साल का हो जाए तब ही आपको निवेश की शुरुआत कर देनी चीए ताकि जब वो 20 साल का हो तो उसके पास अच्छा खासा पैसा जमा हो जाए इतने लंबे समय के इंवेश्मेंट से आपको कमपाउंडनी का भी बेनिवेश करें पर आपका इंवेश्मेंट एक्स्पूनेशली ग्रोव करेंगा पर किसी भी केस में आपको अपने बच्चे के हायर एडिक्शन के एटलीस 5-6 साल पहले उनके लिए निवेश करने की सोच सकते हैं ये स्कीम सेप्टेंबर 2020 में ही लौँच की गई है और आज हम इस फंड के इंवेश्मेंट प्लान को डीटेल में डिसकस करेंगे तो ये फंड एक equity oriented mutual fund है इसमें आपका investment का लगभग 82% equity में इंवेश्मेंट रहेगा और बाकी debt और government securities में सेक्टर allocation की बात करें तो इस mutual fund ने लगभग 15% consumer product companies जैसे Hawkins Cooker, Procter & Gamble, Hygiene & Health, Toddler Diary, Hudson Agro Products में निवेश किया है इसके अलावा इस fund का 10% allocation bank जैसे ICC bank, SGC bank और CSB में भी है इस fund का लगभग 8% allocation foreign companies जैसे Nvidia और Netflix में भी है market cap के हिसाब से देखे तो इस fund का लगभग 24% investment small cap companies में है इस fund को Mr. R. Sinivasan और Mr. Diniya Sahooja जी manage कर रहे है Mr. R. Sinivasan is MCOM and MFM और SBI-AMC को join करने से पहले वो मोतिला लोस्वाल में भी काम कर चुके है और वो SBI के लिए और भी 10 schemes को manage करते है Mr. Diniya Sahooja MMS Finance है और SBI-AMC को join करने से पहले उन्होंने L&T Investment Reliance Asset Management जैसे companies के साथ भी काम किया है SBI-AMC में वो इस fund के अलावा और भी 11 schemes को manage कर रहे है अब इस fund के बाकी details के बारे में बात कर लेता है इस fund में 5 साल का lock-in period भी है लेकिन अगर इस 5 साल से पहले आपका बच्चा 18 साल का हो जाता है तो lock-in period भी खतम हो जाएगा अगर आप allotment के एक साल के अंदर इस fund को redeem करते हैं तो आपको 3% का exit load देना होगा अगर 2 साल में redeem करते हैं तो 2% का exit load देना पड़ेगा और 3 साल में redeem करने पर 1% का exit load देना होगा 3 साल के बाद redeem करने पर कोई exit load नहीं लगेगा क्योंकि इसमें 5 साल का lock-in है तो ये exit load आपको तभी लगेगा जब invest करने के 5 साल के अंदर आपका बच्चा 18 साल का हो जाता है इस fund का objective आपके बच्चे के future के लिए निवेश करना है इसलिए आपको इस fund में account भी अपने बच्चे के नाम पर ही खुलवाना होगा पर क्योंकि आपका बच्चा भी minor है तो parent या legal guardian को इसे operate करना होगा और बच्चे के ब्याप में वो इस fund में निवेश कर पाएंगे इस fund में आप minimum 5000 रुपया से lump sum investment और additional investment आप 1000 रुपया से कर सकते हैं आप इस fund में minimum 500 रुपया से SIP की सुरवाद भी कर सकते हैं अब सबसे important इस fund का return की बारे में बात करें तो इस fund ने बिछले साल लगबग 14% का analyze return दिया है जबकि इस fund का category का average सिर्फ 5% ही था Lastly taxation की बात करते हैं तो ये एक equity scheme है इसलिए इस fund पर equity taxation applicable है क्यूंकि इसमें 5 सार का login period है तो इसके units sell करने पर long term capital gain tax पे करना होगा एक लाग तक का capital gain पर कोई tax नहीं लगेगा और एक लाग की ऊपर capital gain पर आपको 10% का tax फढ़ना होगा अब बात करते हैं कि क्या आपको इस fund में निवेश करना चाहिए इस fund का जादर allocation small cap और mid cap companies में हैं जो की fund manager के हिसाब से multi baggers बन सकते तो जाइड सी बात है आपका investment time frame long term होना चाहिए इस fund को aggressive hybrid category में रखा गया है मतलब इस fund का लगबग 70-80% पैसा हमेशा equity में रहेगा तो इसमें risk भी जादा है आपको इस fund में तभी निवेश करना चाहिए अगर आपका risk appetite high है और daily volatility से आपको कोई effect नहीं होता है इसलिए अगर आप इस fund में निवेश कर रहे हैं तो आपको at least 7-8 साल तक का सोच कर ही निवेश करना चाहिए तो ये थी मेरी analysis SBI Magnum Children Benefit investment plan के बारे में अगर आप इस fund में निवेश करना चाहते हैं या अपना portfolio review करवाना चाहते हैं तो आप हमारे asset guru से नीचे दियेव नबर पर बात कर सकते हैं या हमें whatsapp भी कर सकते हैं अगर आपको मेरी analysis अच्छी लगी तो please like करें और वीडियो को share करें अपने दोस्तों के साथ चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में बितनी investment knowledge और strategy के साथ अब तक इस वीडियो देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद और हाँ invest करें खुश रहे